और बात करते हैं संसध से निलम्भित विपक्ष के सांसदों के धरने की दिल्ले में भारी-बारेश हो रही है जिसकी वजह से निलम्भित सांसद अब संसद के में एंटरिंस के पास बैठे हुए है सांसत बीते 30 घंटे से संसत परिसर्म है 50 घंटे का पूरा ये उनका धरने का कारिक्रम है इस धरने का एक सबसे नया वीडियो सामने आया है जिसमें सांसत जो हैं वो गाना-गाते दिखाई पड़ रहे हैं सबसे पहले आप ये वीडियो देख लिए आप चल के तुझे मैं लेखे चलू एक ऐसे गगन के तले जहां मोदी ना हो जहां शाह ना हो जहां रोटी वक्त पे मिले एक ऐसे गगन के तले संजे सिंग है ये आम आदनी पार्टी के राजसबा सांसत गाना गा रहे थे गाने को उन्होंने राजनेतिक रूप जरूर दे दिया है और संजे सिंग इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं संजे जी बहुत-बहुत स्वागत आपका टाइम्स ना अब भारत पर लोकतंतर में बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए 20 सांसतों से उपर सांसतों को निलंबित कर दिया गया है मैं उस पर स्थोड़े सवाल पूछने से पहले यह गाना जो आपने एक नया बना दिया आप गायक बन गए राजसभा MP से वो गाना क्या था जरह दो लाइन हमें भी सुना दीजे देखें गाना तो आज से नहीं मैं 17 साल के 16 अंदोलन की राजनीती से मैं हो गया करीब 35 साल हो गया सारजिनिक बीवन में तो यह कोई पहली बार मैं गाना नहीं गा रहा हूँ मैं गाना गाने का शौक भी रखता हूँ और खास तोर से अंदोलन में कुछ कुछ गीत अपने से बना के गाते रहते हैं तो यह कोई नई बात नहीं है मेरे लिए बड़ी बात यह है कि जिस बात के लिए हम लोग यहां बैठे हैं उस पर सरकार हमारी बात सुनने के बजाए हर दिन सस्पेंसन कर रही है आज हमारे गुजरात के प्रभारी और राजसबा के सांसद संदीप पाठक जी को हरियाना के प्रभारी और राजसबा के सांसद सुसील गुप्ता जी को सस्पेंड कर दिया गया और हम तीनों सांसदों का जुर्म एक ही है एक ही अपराद है हमारा कि 75 लोगों की जान जहरीली सराब पीने से गुजरात में चली गई हम कह रहे हैं सरकार इस पर जवाब दे सरकार जवाब देने के बजाए रोज सस्पेंसन पर सस्पेंसन पर सस्पेंसन कर रही है कि क्या देश के सर्वोच्च सदन में हम यहां घूमने आते हैं क्या 2000 रुपए सांसदों को जो मिलता है सदन की कारवाई का वो यहां आके सिर्फ नास्ता करके और घूम के वापस चले जाए घर इसलिए आते हैं क्या अगर 27 साल से जिस बीजेपी का राज है गुजरात में वहाँ पर बीजेपी का भारती जनता पार्टी का जिला पंचाथ सदस जहरीली नकली शराब बनाते हुए पकड़ा जा रहा है तो क्या यह नहीं माना जाएगा कि गुजरात संदर के संदक्षर में जहरीली शराब का दंदा हो रहे हैं क्योंकि कई लोग यह सवाल पूछ हैं कि संसद जो आते हैं वो क्या इसी काम के लिए आते हैं वहाँ पर तो लोग यह भी पूछेंगे कि संसद 2,000 रुपे के जो मिलता है आपको डेली का भत्ता जब आप संसद में सदन चल रहा होता है तो क्या स्पीकर के उपर पेपर फेकने के लिए आते हैं प्लकाड ले पिछली बार हंगामा हुआ था तीन काला कानून देश के अनदाताओं के खिलाफ लाए गया था और उस पर जब मैंने पार्लामेंट के अंदर प्रोटेस्ट किया ठीक है टेबल पर भी चल गया मैं मानता हूं अपनी बात लेकिन जब आप देश के अनदाताओं के खिलाफ कुछ कर रहे हैं हम सरकार से डिवीजन की मांग कर रहे हैं आपने नहीं सुना बात तो हमने अपना तरीक अपनाया आपने सस्पेंट कर दिया पूरी रात उस समय भी संसत के परिशन में हम लोग बैठे थे क्या हुआ उसमें एक साल तक देश कानदाता सलक पर बैठा रहा बात में मोदी जी ने का हमारी तपस्या में कमी रहे गई काला कानून वापस लेते हैं आपने मजाग बना रहा रखा इस देश को आपको जब मर्दी आएगी कोई भी कानून पास करेंगे जब मर्दी आएगी कोई भी कानून वापस लेंगे पहले दिन हमारी बात मान लेत तो क्यों जरूवत पड़ती है हमें टेबल पे चलने के अगर आज गुजरात के मुख्यमंत्री का इस्तीफा हो जाए तो मुझे कौन सी जरूवत है और एक कुछ चस्तरी जाच हो जाए जिन लोगों की जान गई है उस पूरे मामले में तो कौन सी जरूवत है आंगामा करने मैंने तो चर्चा की मांग की उस चर्चा के दौरान अपनी बात में कहता अभी तो बात ही नहीं सुरू हुई थी सरकार कहते हैं कि आप लोग पूरा एजेंडा डिक्टेट थोड़ी कर सकते हैं कि जब किसी सांसत का मन करा कि इस बात पर आप चर्चा कीजिए तो उसी पर चर्चा हो ने ने तो क्या ही एडिक्टेट करेंगे इस देश को जो लोग अपने पूजी पती मित्रों का 11 लाग करों रुपए माफ कर देते हैं जो कहते हैं कि गरीब के लिए हमारे पास पैसा नहीं जी एस्टी कम करने के लिए हमारे पास पैसा नहीं नौ जवानों को रोजगार द लेकिन मैं आपसे में समझना चाहता हूं चाहिए चंद पूजी पत्यों के लिए या तो या तो विपक्ष का हंगामा होता है या सरकार विपक्षी नेताओं की बात पर हंगामा करती है कुल मिलाकर संसद का जो सेशन है वो धूल जाता है बात कैसे बनेगी मैं मानता हूँ जिम्मेदारी सरकार की है कंसेंसिस बनाने की आपको लगता है कोई रास्ता निकल सकता है या ऐसे ही चलता रहेगा देखिए ऐसा है कि मैं कहरा हूँ कि कॉर्परेट टैक्स आपने घटाज के 30% से 22% कर दिया गरीब के दूद पे दही पे चाच पे आटा पे डाल पे चावल पे अस्पताल के कमरे पे आपने बेता हासा टैक्स बढ़ा दिया तो क्या इसका विरोध हम लोग नहीं करेंगे मुझी पतियों को तो आप 145,000,000 परो रुपे का टैक्स राहत देते हैं और गरीब आदमी को उपर टैक्स का भोज लाते हैं अब सरकार कह रही है कि हम महंगाई पर जो चर्चा करने को तयार हैं पर उस महंगाई की चर्चा में आप नहीं होंगे आप जैसे और 20 सांसद नहीं होंगे हाँ तो आप जबरदस्ती करके सबको सस्पेंड करके बाहर करते जाएंगे ताना साही दिखाते जाएंगे आज भी हमारे 2 सांसदों को सस्पेंड कर दिया है इन लोगों ने तो इसका इलाज हमारे पास फुरी है आपको लगता है कि सरकार बहस कराना चाहती है पर विपक्ष के सांसदों को नहीं चाहती उस बहस में ये तो विपक्ष ही नहीं चाहते ये तो चाहते हैं कि सारे विपक्ष बाहर बैठे रहे सदन में जो चाहें ये ताली बजा के पास कर ले संदीप पाठक सुसील गुफ्ता का निलंबन ताली बजा के पास कर ले तो यहीं चाहते हैं दो चोटे-चोटे सवाल है संग्षेप में जवाब दीजेगा आज बीजेपी के कुछ नेता हैं उन्होंने आरोप लगाया कि जो विपक्षी सांसद हैं आप और बाकी जो लोग हैं गांधी मूर्ती के पास बैठकर चिकन पार्टी कर रहे हैं अरे भाई तो ऐसा कीजिए कि एक डाक्टर भेजिए उनसे कह दीजिए सारा काम छोड़के पहले तीन पार्लेमेंटरी एफेर्स मिनिस्टर से मेरी तरफ अन्रोथ कर लीजिए मेरी तरफ से कि वो कोई डाक्टर भेजके पहले मेरे पेट का अपरेशन करके कल से आस तक जो जो खाया है निकाल के चेक कर लें यह कोई बाहत फाल क्योंकि बातें यह लोग मुद्धा बनाते हैं जिस चीज पर जवाब देना है जिए गरीब भूखों मर रहा है उस पर जवाब दे नहीं रहे हैं कौन का अच्छा है कौन क्या नहीं खाया अच्छा मैं आखरी सवाल आपसे पूछना चाता हूँ गुजारिश है सवाल नहीं है वो थोड़ा सा गाना हमारे दर्शों को सुना दीजिए जो भी आप मोदी जी और अमित्शा जी को लाइन में पिरोकर आप गा रहे तो एक बार जारा सुना दीजिए आप वीडियो त तले जहां मोदी ना हो जहां शाह ना हो जहां युवा को नौकरी मिले इक ऐसे गगने के तले आचल के तुझे मैं लेके चलू एक ऐसे गगने के तले जहां मोदी ना हो जहां शाह ना हो जहां बच्चों को दूद मिले चली संजय जी बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन जनता और बीजेपी भी यही कहेगी देखिए मोदी जी और शाह जी जनता से चुने वे लोग हैं तो आपकी मनोकामना गाने से पूरी होती हुई अभी तक तो जब तक जनता का उनको आशिरवाद है वो होती ही दिखने ही रही लेकिन ये एक बड़ा मुद्दा बन गया है कि संसद कैसे चले के सरकार कैसे विपक्ष को अपने साथ लेके चले क्योंकि जिम्मैदारी कुल मिलाकर विपक्ष से साथ सरकार की जाधा बनती है कि संसद की कारवाई को ठीक सरह से सुचारू रुप से चलाए जाए। देश के लोकतंत्र में कि सरकार सबको बाहर फेकती रहे और उसके बार अपनी मर्जी से बुल्डोज करके अपने जितने भी बिल है या जो भी संसत का काम है उसको पूरा करा ले